रासाने भुपाल की नीची स्कूल में तीन साल की बच्ची के दुशकर्म के मामली में पैरेंट्स और सामचिक संगठा ने गुरुवार को स्कूल पहुचकर जम कर हंगामा किया जिसके बाद स्कूल के सामने बेरिगेटिंग की गई है उनकी मांग है कि स्कूल की मानिता रध की जाए साथे दुषकर्म के आरोपी टीचर कासीम रेहान कुफासी के सजा दी जाए दरसल बुदुबार को कमला नगरस्तित स्कूल में तीन साल की बच्ची के साथ दुशकर्म का मामला सामने आए हैं आरोपी स्कूल का टीचर है पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर जेल भेज दिया है लेकिन इस घटना से आगरोशित सामजिक संगठन और परिजनों ने लेकित बाति बचाफ मंच और एबीवीपे की कार्यकता स्कूल के मानिता रद करने की मांग को लेकर धन्ये पर बैठ हैं कार्यकृताओं का कहना है कि इस रद नहीं होने तक इस्कूल स्कूल के बाहर प्रदर्शन जारी रहेगा वह इस पूरे मामली के जावच के लिए भुपार पुलिस कमिशनर हरी नारण चारे मिशनर ने एसाइटी का गठन किया है और एसाइटी ने मामली के जावच चुरू करती है मुझे प्रिशासन से एक ही रिक्वेस्ट है बोपान में जितने भी स्कूले समें फिमेर टीचर होना चाहिए और हमारी बच्ची हम को टी सी चाहिए जो हमने बुक्स में पैसे खचकरे 4,000 रुपे वो चाहिए और सर हमाई सित्ती साल बर के फीसे हमको वो वापट चाहिए इसकूल तो ये बंदी ताला लगना चाहिए यहाँ पे कासिम रहान की गिरबतारी करके उसको ततकाल जेल भेज दिया गया क्या जेल की रोटी खिलाने के लिए ये कार किया गया उसके खिलाब सक्त से सक्त कारवाई होनी चाहिए थी उसके रिमांड होनी चाहिए थी दो घंटे में पुलिस ने अपना काम करके इतिसरी कर ली कि हिंदू समाज का आकरोस का जागरत ना हो जाए कासिम रहान को यहां से फासी देना चाहिए और पुलिस प्रशाशन को यह धियों को यह द्यान रखना चाहिए कि इसकी माननेता रद होनी चाहिए क्योंकि इसका पूरू प्रिंस्पल भी बलातकारी था और जिसने उसे पकड़ा था उसे जो है इसकूल से निकाल दिया गया संस्कृति बचाओ मंच ये मांग करता है हिंदू समाज ये मांग करता है कि उसको फासी की सजा होनी चाहिए